दोस्तो आज हम आपको दुनिया के सबसे खतानाक ब्रीजों के बारे में बताने जा रहे हैं इस ब्रीज को दुनिया का सबसे खतानाक पूल का खिताब भी मिल चुका है या ब्रिज जर्मनी में बना हुआ है और या पुल को दो चटानों को जोडने के लिए बनाया गया है या ब्रिज बहुत ही सुंदर और उतना ही खतानाग भी है इस ब्रिज को देखने पर आपका दिल बहुत तेजी से धड़केगा और अगर इस पर चलने की कोसिस करेंगे तो और इस पुल पर कदम रखने के लिए आप सो बार सोचेंगे 180 मिटर लंबा और 110 मिटर उचा या ब्रिज सुजालेंड के अलपास ओप गेडन में इस्ति थे या 2004 को सिप अलपाइन कलाप के ट्रिक जोपडी तक कौँचानी के लिए इस ब्रिज को बनाया गया था और या एक खतानाग सलरस्ती से बना हुआ था मगर 2009 को इस ब्रिज को दूबारा मजबूत से बनाया गया या पूल बहुत ही सुंदर लेकिन उतना ही खतानाग जंगल के बिच बना हुआ है और या पूल प्रियाटों को से भरा रहता है इस ब्रिज के काकुम राष्टी उधान का वन तल चातर फिट नीचे है इस पूल का एक मात्र सहारा दोनों तरफ का दो रसियों पर बना हुआ है इस पूल में लगा हुआ लकड़ी खराब हो गया है और इस पूल का कंडिशन इतना खराब है इस ब्रिज पर दो लोग नहीं चल सकते हैं नमबर 4 रेकिक एड रेड रोफ ब्रिज यूके 65 फिट लंबा या पत्थरों के बीच इस्तित उत्री आईलेंड के एक एट्रिक सहर में इस्तित है या रसिस से बना हुआ ब्रिज जिसे पार करने के लिए बहुत हिम्मत की ज़रुत पड़ती है नमबर 5 दा मंकी ब्रिज मैंकॉंग डेल्टा के साथ इस्तित या ब्रिज इसका नाम बंदर जैसी है लेकिन या बाकी पूलों की तरह थोड़ा गिन्ने का खत्रा जादा है क्योंकि या बसों को एक दुसरे के साथ बान कर बनाया गया है इसमें अगर आपका फेर फिचल ग पर आप